निमनी की तालो को उनकी तालो की संख्या से मेल मिलाना है और सही उत्रपर चिन दगाना है और ग्यार्वी तो 4 अंसफर जो है इसका रायट है बड़िस वारे ताल में कितनी मात्राइं है 16, 14, 12, 10 तो 16 इसका राइट आंस्वर है शरज मध्यम पंचम की शूतिया मानी गई है 4, 4, 4, 3, 3, 3, 2, 2, 2, 2, 1, 2 तो पहला आंस्वर राइट है पूरिया धनाशिरी में किस्वर पर जो है न्यास किया जाता है गापा, गाधा, गाणी या फिर गामा तो गापा पर नियास किया जाता है राग मुलतानी के आरोमी वर्जिच्वर है रेधा, रेपा, माधा, पारे तो रेधा इसका राय टांस्वर है गोड सरंग का संप्राकृतिक राग बताना है भैरव, नंद, काफी, जोगिया तो नंद, इसका राय टांस्वर है हिंडोल राग का वर्जिच्वर बताना है रेपा, रेधा, रे मा, या फिर, रेणी तो रेपा इसका राय टांस्वर है नेक्स चलते हैं कोन सा पुर्वांग परधान राग है शुद कल्यान, हिंडोल, देशकार, या फिर लली तो शुद कल्यान राय टांसवर है विश्णो दिगंबर पुलसकर का घराना बताना है आगरा, गवालियर, दिल्ली या फिर पंजाब दक्षिन टाल में मिशजाती के लगू की कितनी मात्राइं होती है 7, 5, 9, 3, तो इसका राय टांसवर है विपंची वीना के तारकी संख्या 21, 9, 21, 12, तो 9 इसका राय टांसवर है ताल पश्टो में प्रतम खंड कितनी मात्राओं का है दो तीन चार या फिर पांस तो तीन मात्राओं का है राग सुहनी के आरो में वर्जित करते हैं रेपा रेमा रेधा रेनी तो रेपा वर्जित करते हैं शरज ग्राम का शुतिस्वर विभाजन बताना है चार साथ नो तेरा सोला इकिस बाइस 479-13 16 22 479-13 17 22 4 79-17 18 20 22 तो इसका राइट आंसर है 479 13 27 22 किस ग्रंद में ग्राम का वनुंट सब्सक्राइब किया गया भ्रत मतंग नारत शारंगदेव तो मतंग ने किया था तूमीर कुसरों ने किनवादय का विशकार किया तबला सितार क्या दोनों किसी इधिक श्रों को Kari 2017 पर मदुर्ध्वनी उत्वन होती है तो ऐसे मचेते हैं कोनेंस की क inverter history तो दीप चंदी और फ्रोदस्त दोनों चोदा मात्राओं की ताल है राग मारवा का वादी समवादी रेधा रेगा रेमा रेपा तो रेधा है इसका राइटांस्वर इन डागों में दोनों गंधार दोनों निशात का प्रयोग होता है माल गुंजी देशकार बसंत या फिर बहार तो माल गुंजी इसका राइटांस्वर है यहां मंदर मद्यम के अंदोलन संखे 160 तब चार गुड़ा से अपनाद द्वारा कि स्वर की प्राप्ति होगी तो मंदर अतार सब्तक के म की होगी किराना घराने के संस्थापक बंदे अलीखा गुलाम अलीखा मिया अचप भी थाट के स्वर बताने है तो जिसमें गर और नीकोमल होता है तो ऐसा आमें दिखाई दे रहा है लास्ट में श्री निवास ने स्वरों की संक्या बताई बारा अठारा उन्निस या फिर पच्चिस तो बारा बताई इन्होंने साथ शुत पांच विक्रित राग भी भूत ग स्वरों मध्यम्ग्राम का शुतिस वर्व भाजन बताना है चार तीन दो चार चार तीन दो तो यहीं मध्यम्ग्राम का है है सुल्टान में कितनी ताली है तीन दो चार या फिर पांस तो तीन तालिया है प्रणव भारती के लिखक है भातखंडे पुलसकर ओमका नाठाकूर राम सहय तो को ताल बारह तो राइट आंशवर प्रच्टों में साथ कहरवा में आठ शुबताल में पूर्वी अंश के स्वर बताने हैं सारे घड़रे सा तो रे को मद्स माधी फर्स्टाप का राइट है इसमें पूर्या का वाधि जमबादी रेपा मासा गानी नेसा तो रेपा इसका र पूर्वांग है इसका पूरिया धनाश्री का संप्राकृतिक राग बसंत चंद्रकोस पूरिया या फिर खमाज तो बसंत इसका राइट आंस्वर है राग शिरी का गाय समय बताना है दिनका अंतीम पहर दिनका तीसरा पहर दिनका दूसरा पहर दिनका चोथा पहर तो दिनका अंतिम पहरिस का राइट आंसवर है तागुरवाणी के परवर्तक कौन है स्वामी हरीदाज, शिरीचन, तांसें, समोकन सिंग, तो स्वामी हरीदाजी तागुरवाणी के परवर्तक है दमार को किस गीती के अंतरगत रखा गया भीना शुद्धा या फिर सधार नी तो भीना गीती के अंतरगत रखा गया तुराना गायकी का दूसरा नाम तिराना तिल स्टोप गान या फिर तिल तो थर्ड है युनिसन इंटरवल का इंटराल बताना है वन रेशो टो वन रेशो संगीत पत्ति का सावरी थाट करनाटक संगीति किस थाट किसमान है खरर प्रिया हनमत तोड़ी शुक्पंतु वराली नट भैरवी तो यह थी हंड़ेट कोशन हमने जो सोल कि तो आपको वीडियो कैसा लगा कमेंट करके जूर बताएगा वीडियो को लाइक शेर जो है जरूर का एक्जाम जो है बहुत अच्छे से हो तो आप लगे रहें महिनत करते रहें बने रहें इसी तरीके से थैंक्यू है हेलो एवरीवन वेलकम बैक टो माई चैनल आयाम नहा नारंग तो आईए आज की क्लास टार्ट करते हैं आज हम के वीडियो कोशन है हम सोल करने जा रहे ह आप लोगों से रिक्वेस्ट है वीडियो को ध्यान से देखिएगा चैनल सब्सक्राइब नहीं क्या हो तो चैनल को जूर सब्सक्राइब करें और इन हंड़ेड कोशन में से आपके कितने ठीक होते हैं कमेंट जरूर कीजिएगा तो आईए स्टार्ट करते हैं संगीत रत् पासुरी व्रिदंग डमरू जलतरंग तो घन वाद्या जो है हमारा जलतरंग है टपा गायकी का अविश्कार किस ने किया वाजिद अलिशा शोरी मिया मान सिंग तांसे तो टपा गायकी का अविश्कार शोरी मिया ने किया था गीत की कितने प्रकार है दो चार तेन आठ त गीत के दो प्रकार माने गए हैं पाश्यात्य संगीत में शुद्ध निशाद की आंदोलन संख्या बतानी है तीन सो बीस तीन सो साठ चार सो चार सो पचास इसका राइटांस्वर है दर्बारी कारणा राग का थाड बताना है कल्यान असावरी काफी या फिर भैरव तो संगीत में से किस गेविधा की तबले पर संगत जो है की जाती है धमार दुरुपत ख्याल या फिर भजन तो आपके ख्याल जो है तबले पर बजाए जाते हैं सारे जहां से अच्छा हिंदुस्ता हमारा ये धुन किस ने बनाए फ्यास खार रवी शंकर तांसे नाना पांसे तो रवी शंकर इसका राइटांस्वर है संगीत अतनाकर में गमक के कितने परकार बताए गए हैं 10 15 20 25 तो 15 कोंसा गमक का परकार नहीं है आंदोलित वली पला पूर्याकाव का वादी समबादी गैंशा घ्यास राईट एक शूलताल करना है परज अडान बाश्री और जोग्य यह आपका बिल्कुल सही क्रम है हिरात से शुरू होकर कि आपकी जोग्या जो है प्राते काल में गाया जाने वाला राग है सब्त अध्याई का वन्रण जो है किस गरंत में है संगीत सारा अम्रित संगीत रत्ना कर संगीत भाश्य तो सब्त अध्याई का वन्रण संगीत रत्ना कर गरंत में किया गया है किसी व गाई टान्सवर है जब 12 सवरों को क्रमानुसार दिर्शाते हैं तो कुन सा केल होता है मायनर मेजर डाये टोनेक्स क्रोमेटिक्ट होता है दुरुपथगाई की कासर किस ने किया तामसेन Judge शोरी M Asia Arc अठ्बर अली राजामां सिंग तो मर्तो राजामां सेंग तो मन् सिंग karış में करें तो नहीं में प्रजोंग होता हैं कि तो डॉट्ब कंडेस मोदू का जी राकशुणी का वादी समवादी बताना है गढदा धगा गानी परे तो गानी इसका राईट आंसवर है कुम्ताल में खाली है 2-6-10 मात्रा पर 8-9-10 पर 3-4-7 या 2-8-10 पर तो 2-6-10 पर इसका राईट आंसवर है भारति 8 मात्रा को पाशाते संगीत में क्या कहते हैं ब्रेव, सैमी ब्रेव, मिनीम या फिर क्वेर तो इसका राय टांसर आएगा ब्रेव या ब्रीव एकी बात होती है तो राक के स्वर के विस्तार को विभिन लंकारों गमक मीन आदिस अजाकर गाना क्या कहलाता है जूमरा ताल के एक वरतन में चोगुन मिलाकर बोलने के लिए ताल कितनी मातरा के पच्चाथ जो है शुरू होगी देशकार में कौन सा स्वर प्रियोग नहीं होता है मध्यमग्राम की मोशना जो है कौन सी नहीं है शुद मध्या पोर्वी नंदा हरेणा शवातुर नंदा इसका राइट आंस्वर है संगीत की दो भेथे मागदी अदमागदी सांत्रा सै काकली मारगी देशी संकीरन चाय अलग तो इसका राइट आंस्वर है आपका मारगी और देशी नेक्स रते हैं थर्टैत कोशन पर मागा मास वरावली किस राग की है बसंद की बहार की जोग्या की या फिल विभास की इसका राइट आंस्वर है बसंद दंदुभी वादे किस काल में प्रसलिथा मध्यकाल प्राचिन काल आध्ने काल या फिर वैदी काल तो इसका निबदगान का निबदगान गंधरवगान मारगी गान तो निबदगान इसका राइट आंस्वर है दक्ष्णिस्वलिपी पत्ति में आधी मात्रा के लिए हम चिन कौन सा दिखाते हैं अर्चंद्राकार जीरो जो आपको चिन दिखाई दे रहे हैं उसके लावा तो ख आपका राइट आंस्वर है किंड्री वीना का विश्कारक किसको माना जाता है मतंग को भरत को शारंग देव को या फिर अहोबल को तो मतंग इसका राइट आंस्वर है जब एक स्वर को इस पर कार रखा जाए कि स्व लगे तो मेलोडी कहनाती है has कुलावाज तो खुला कैलाए गेशरी याफिर छायानट तो गामोध में किया जाता है रिगा-reehsa-श्रामु किस राहल का है तोड़ी का है कल्यान का है 228 जानथोट इसका राय टानसर है तोड़ी कि सवस्थान यंद्ट किल राम साय का गराना कौन वैबनारस पंजाब दिल्ली या फिर canटारी जे Mais तथातř है भूर मलाआइड का थाट या कल्यार । पिक तो गोड़ मलहार का थाट जो is को नुए आपका खमाज है मारगी संगीत का अप्रयोग करते थे ataque कंधर्व रिशी समान्याजन तो गंधरव लोग करते थे देवी देवता करते थे अलाओ दिन खा के शिश्य कोन है? अली एहमद, आहमद जान, नाम साहे, भैरव साहे तो अलाओ दिन खा के जो शिश्य है वो अली एहमद है निमल लिखित में से कुन से स्वर तोड़ी थाट के है तो रे का धा कोमल और मतीवर लगता है तो फस्ट ही आपका रस्ट राइट है चार ताल में कितनी ताली है तीन चार पांच छे तो तालियों की सख्या चार है पाटक्षर त्राना कविता के बोल का मिश्रण हो तो तुरीवर्ट चत्रांग साद्रा या फिर धमार तो इसका राइट आंस्वर है आपका त्रीवर्ट कि 7 x 4분 कि हम एक लेकारी को हम कहते हैं और क्यांक भी आर्ट या फिर माकर तो बीर कहते हैं इन में च्रय वाद्या कोन सा है भैरी शुक्ति या फिर पर बहेरे जो है आपका चरम बाद्या है अक्टर ने किस गलंचली को प्रोसान दिया धमार ख्यार ठुम्री या फिर दुरूपद तो इसका राइट आंस्वर है ठुम्री माल गुंजी का वादि संबादी बताना है मासा गधा गणी सामा तो मासा इसका राइट आंस्वर है